दोस्तों मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आप Bank Of Baroda में इंस्टेंट सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। दोस्तों उसमें आपको बैंक में जाने की जरूरत नहीं पड़ती है और आपका खाता संख्या और आपका MOBILE BANKING तुरंत एक्टिवेट हो जाता है। तो दोस्तों अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है, अगर आप खाता खोलना चाहते हैं Bank Of Baroda में तो उसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे कमेंट बॉक्स में जो सबसे पहला कमेंट है वहां पर उसका लिंक मैंने दे दिया है। दोस्तों आप उस वीडियो को देख आप अपना घर बैठे Bank Of Baroda का सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपने खाता खुलवा लिया है तो आपके घर पे एक ऐसा आपको किट मिल गया होगा, ये है welcome kit जिसमें आपका डेबिट कार्ड है। तो दोस्तों डेबिट कार्ड तो आपको मिल गया, अभी आप सोचेंगे कि अगर डेबिट कार्ड मिल गया है तो इसका पिन कैसे बनाए, फिर से हमें बैंक जाना पड़ेगा या बैंक में बैंक का जो एटीएम है वहां पे जाना पड़ेगा। तो दोस्तों जी नहीं, आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। आप इसका एटीएम का पिन भी आप अपना घर बैठे अपने MOBILE BANKING से बना सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप Bank Of Baroda का जो एटीएम का पिन है वो कैसे आप घर बैठे बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लेकर शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए और हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देगा, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये welcome kit आप देख सकते हैं, इस welcome kit को मैं अनबॉक्स कर देता हूं और अनबॉक्स करके दोस्तों इसमें का जो एटीएम है मैं उसको निकाल देता हूं। दोस्तों ऐसे इसको अनबॉक्स कर देंगे और यहाँ पे दोस्तों आप ये देख सकते हैं, ये आपका यूज़र गाइडलाइन है, आप इसको पढ़ सकते हैं। और उसके बाद से ये आपको आपको एक ऐसा एक और बुक मिल जाएगा, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका एटीएम कार्ड जो है ये आपका रुपे कार्ड है और ये इसमें ये चिप भी दिया हुआ है। और दोस्तों इसको क्या करना है, यहाँ पे ये इस पे चिपका होता है इस पेपर पे, और इसको हल्का सा पुश करके और यहाँ से इसको आपको ऐसे निकाल देना है। और निकालने के बाद से दोस्तों आप यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर सकते हैं। अभी दोस्तों मैं आपको पिन बना के दिखाता हूँ कि आपको पिन कैसे बनाना है। तो दोस्तों उसके लिए क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में वो जो मोबाइल एप्लीकेशन है आप उस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, जो मैंने अकाउंट ओपन करते समय बताया था आपको कि आपको कैसे अपना MOBILE BANKING एक्टिवेट करना है। अगर नहीं एक्टिवेट किया होगा तो वो वीडियो जाके देख लीजिएगा और वीडियो देख के आप अपना MOBILE BANKING एक्टिवेट कर लीजिएगा। इसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको ये Bob M Connect Plus का जो एप्लीकेशन है इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको जो मैंने बताया था एप्लीकेशन पासवर्ड, उससे इसको आपको लॉगिन कर देना है।
दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा जो एप्लीकेशन है ये लॉगिन हो चुका है। अभी दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा डेबिट कार्ड सर्विसेज। तो दोस्तों आपको डेबिट कार्ड सर्विसेज पे क्लिक करना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है सेट डेबिट कार्ड पिन। तो दोस्तों आपको सेट डेबिट कार्ड पिन पे क्लिक कर देना है और सेट डेबिट कार्ड पिन पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर आ जाएगा, आपका कार्ड नंबर आ जाएगा और दोस्तों यहाँ पे आपको सेट पिन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों सेट पिन पे क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो आपने खाता में दिया होगा, यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने खाते में दिया है वो यहाँ पे आ गया है और उसको मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ सेवन नाइन फोर एट। और दोस्तों यहाँ पे पिन टाइप करते ही यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आपको पिन बनाने के लिए आ जाएगा। अभी ये इमेज थोड़ा क्लियर नहीं हो रहा, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। हाँ दोस्तों ये देख सकते हैं इंटर कार्ड पिन। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इंटर कार्ड पिन पे क्या करना है, आपको चार अंक का कोई भी अपने मन से आपको पिन कोड इसमें पिन बना लेना है एटीएम कार्ड का। और दोस्तों यहाँ पे कंफर्म में भी आपको वही टाइप करना है जो आप पहले वाले में टाइप करेंगे, वही आपको सेम दूसरे वाले में भी टाइप कर देना है। और टाइप करने के बाद से दोस्तों आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। तो आइए दोस्तों मैं अपना यहाँ पे सेट कर देता हूँ। दोस्तों पिन बनाने के बाद से आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। प्रोसेस पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दोस्तों इंटर एम पिन, तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था एम पिन भी बना के, जैसे जब मैंने अपना मोबाइल बैंकिंग आपको एक्टिवेट करने के लिए बताया था उसी समय मैं आपको बताया था कि एम पिन आपको कैसे बनाना है। तो दोस्तों जो आपने एम पिन बनाया था उसी एम पिन को यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। दोस्तों एम पिन टाइप करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं request for set debit card pin is successfully, मतलब कि दोस्तों जो आपने डेबिट कार्ड के लिए अपना रिक्वेस्ट दिया है वो सफलतापूर्वक आपका बन गया है। अभी दोस्तों आप इस डेबिट कार्ड को कहीं भी किसी भी एटीएम में जाके और इससे आप पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और दोस्तों अभी तक आपने Bank Of Baroda में कैसे अकाउंट ओपन करते हैं, मोबाइल बैंकिंग कैसे एक्टिवेट करते हैं, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है उस वीडियो को तो उसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आप दोनों में से कहीं से भी जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।